श्रीरादे रादे भक्तों महापुरुष अर्थात सिद्ध भगवत भक्तों सादकों के उपर निरंतर कृपा करते रहते हैं। पात्र भेज से कृपा का स्वरूप अलग लग रहता है। ज्ञानी व्यक्ति को अर्थात ज्ञान जिनके अंदर धारन करने की शमता है, उनको तो उप्रेश करके अर्थात अपने पवित्र बुद्धी के उद्वारा मार्ग दर्शन करके संतुष्ट कर देते हैं। लेकिन जिनके अंदर ग्यान धारन करने की श्रक्ति नहीं होती है, श्रद्धा भी कुछ कमजोर होती है। तो उसके उपर महापुरुष्ट ये संत लोग जब कृपा करते हैं, तो कुछ अपने चमतकार भगवान की कृपा से दिखाते हैं। और तब वो भक्त लोग, साधक लोग, उन श्रद्धावान हो जाते हैं और भगवान की भक्ति में लग जाते हैं। ऐसे ही खाकी बाबा प्यू करते थे। जो शांत सुभाव की श्रद्धावान होते थे, उनको तो उपदेश कर देते थे। और जो जल्दी से समझ में जिनके नहीं आता थे, श्रद्धा कमजोर होती थी। उनको चमुतकार दिखा देते थे। हनुमान जी की शक्ति जो थी उनके अंदर। तो जैन कालेज आरा के अंग्रेजी प्राध्यापक। शी जगदीश पांडे की पुत्री के विवा की बात थी भक्तों। वे खाकी बाबा के शिश्यों में से थे। विवा समहूता गाओं भगुआ इस्टेशन से कुछ मील हट करके हो रहा था। खाकी बाबा को भी उस भक्त ने बहुत बिंती की कि बाबा आप कृपा करके पढ़ा रिये। तो बाबा के उपर तो भाई ऐसी कोई बात थी नहीं कि कोई संग का असर पढ़ने वाला तो सिद्ध पुरुस थे। बोले ठीक है मैं वहां भी आ जाओंगा। शादी में आने पर भी मेरा मन तो इदर दर भटकने वाला नहीं है। तो पहुंच गया। विवा के दिन की बात है बारात पहुंच चुकी थी तब ही आकाश में बादल घेड़ने लगे। पूरा आकाश बादलों से ढख गया। और भूंदा भूंदी होने लगी। विवा में विग्ण पढ़ने के आशंका देख करके पांडे जी ने पूर्ज बादल हटाने की प्रार्थना की। बाबा ये बादल ये नहीं हटे और बरसात होई तो सब काम बिगड़ जाएगा। आपकी कृपा से ये ठीक हो सकता शंकत। पूद्जी बाबा ने बड़े ही विश्वास्टे का विश्वनाथ इजी प्राथना करे तो बादल छट चरेंगे। तो विश्वनाथ बाबु जो उस्तमें अनुग्रह मेमोरियल कालेज गया में प्राचा रहे थे। उस समय विक्रम गंज में प्राचा रहे थे, थोड़ा दिन वहां थे, तो वो एक एकांत में बाबा की आज्या से प्रार्थना करने के लिए कोट्री में बैठ के प्रभू से हनुमान जी से बिंती करने लगे, ऐधर पोजी बाबा बहुत विश्वास से लोगों से बात कर रह रहे थे, कुछ देर बाद उन्होंने का जाओ देखो तो बादल हैं अब भी कि छटे, तो लोगों ने बाहर जाकर देखा कि पूर्व दिशा में बादलों का नाम और निशान नहीं जी धर से घाटा चली आ रही थी, अब नहीं है, तो लोगों ने आकर के पूर्व दिशा बादल अब नहीं है, बाबा ये बताया, उन्होंने जाकर का और दिशाओं में देखो, तो देखने वालों ने का महराज उत्तर दिशा में बादल भाग रहें, आप तो पूरा का पूरा च्ट गए, और जो घबडा गए थे, लोग विवा उस समें खुली जगह होता था ब और सम 1957 की बात है, जैन कालेज आरा के अंग्रेजी प्राध्यापक जगदीश पांडे एवं अर्थ सास्ट के प्राध्यापक विने शंकर सिंग, बाबा के दर्शन के निमित विश्वामित राश्चम बक्सर पधारे, और बक्सर इस्टेशन पर बातों ही बातों में विने पांडे जी से कहा, बाबा से पूछना चाहिए मुझे संतान कब तक होगी, तो पांडे जी निका पूछ लेंगे, इस्टेशन पर ही निश्चित हो गया, कि पांडे जी ये प्रेश्न पूछेंगे, और जे हुए उन्होंने आश्म पहुंच कर बाबा की कमरे में अब कुछ बड़ बड़ा रहे थे, ध्यान देने पर उन लोगों ने सुना, विने के घर में वो आ रहा है, अभी दस दिनों का ही है, बहुत सुन्दर है, राम भक्त होगा वो, ये सुनकर के लोगों को प्रश्ट करने की ज़वरती नहीं पड़ी, उन्होंने स्वेम उनके बिना पूछे उत्तर दे दिया, पूजी बाबा दवरा बताया गया समय पूरा होने पर इने बाबु को एक सुन्दर पूत्र की प्राप्ती हो गई, महराज उनको जैसे अनुमान जी ने सरवग्यता का गुर्ण प्रदान कर दिया था, तो जहां समझते थे, वहां बोल दे और मामा जी जिनकी चर्टावली आप सुन चुके हैं, वह बाबा के मक्ष शिशे थे, बाबा उनको बहुत चाहते थे, वह एक बार मामा जी बुंदावन में थे, और जगनात धाम के महराज जी पहुंचे, महराजी ने मामा जी से अपने साथ जगनात धाम चलने को कह, वह तुरन तयार हो गए, तभी बक्षर से उनके पिता का पत्र पहुंचा, उसमें लिखा था बाबा तुम्हे तुरन तु बुला रहे हैं, पत्र देख करके महराजी ने उन्हें बक्षर जाने की आग्या दी ह मामा जी बक्षर लोट आए, और पूजी बाबा के पास पहुंचे, बाबा ने उनसे कहा यहां बहुत से पत्र आये हुए हैं, इन पत्रों के उत्तर देना है, इसलिए बुलाया है, तो बाबा की बात सुनकर के उत्तर लिखने बैट गए, और उन्होंने बाबा से उत्तर बाबा ने कहा, बाबा ने कहा, पचासों पत्र जो भक्तों के आये हुए थे, उनकी और बढ़ाते हुए कहा, इनको आशिरवात लिख दो, जो प्रश्न पूछा उसका जबाब, जो मन में आये वो लिख दो, तुम्हारी सभी बातें सही हो जाएंगे, तुम चिंता मत करो, अ आता जाओ लिखते जाओ, उन पत्रों के उत्तर लिख दाने के बाद, बाबा ने कहा, एक पत्र मैं लिखवा रहा हुँ, उसे तुम लिखो, मामा जी लिखने लगे, पत्र था गोरक पुरिष्ठित, गीता प्रेस के संस्थापक, श्री जैदे अल्जी गोयंदका के नाम, बाबा ने लिखवाया, आज से कोई चालिस वर्स पहले तुमने अपने गाओं बांकुरा में मुझसे एक प्रश्न किया था, उस समय मैंने कहा था, समय आने पर उत्तर दूँगा, वो समय आ गया है, तुमारे लिए मकान तयार है, सुविधा के लिए सभी प्रबंध किये जा चुके हैं, केवल पंद्रह दिन का समय यहां से प्रस्थान करने कह रहा गया है, इस बीच जो जी में आयो कर लो, अन्तमे पूद्रिबाबा ने एक गीत लिखवाया, खेलत रहली रामा सुपली मौनिया की, आहे रामा, वो भोधपुरी में गीत था वक्तों, तो उसमें यह भी लिख दिया था, आचिके मैं अहिले पिया ले आवन हो रामा, अर था तो पिया मत्तों प्रियतम भगवान, यह अचानक आय और ले जाने का समय हो गया था, तो पूद्ज बाबा ने उस पत्र को लिफाफे में बंद करवा करके पता लिखवाया, और उसे तुरंट आरेमिस में छोड़ने के आज्याती है, जिससे जल्दी से जाये, मामा जी ने जग्यासम पूछा बाबा क्या बात है, तो बाबा ने कहा वो अब केवल पंद्रह दिनों के लिए संसार में है, वे पत्र तो पोस्ट करके आये, पर उन्हें पूरा विश्वास नही हुआ, लगवग 20 जिनों के बाद समाचार पत्रों में जे देयाल जी गोयंदका के देहा उसन का समाचार प्रकाशित हुआ, तब मामा जी को पूर्ण विश्वास हुआ कि महराज जी का पत्र बिलकुल सही था, ऐसे किसी किसी के उपर विशेष ध्यान जाता था, तो बाब परसाथ खाकी बाबा पहले ही बता देते थे, और सावधान कर देते थे, और जिसको आवश्यक समझते थे, महराज उसके मृत्य को भी चाल देते थे, बीमारियों से मुक्त कर देते थे, छापरा के डाक्टर सρतनारान बाबु उध्यबाबा के भक्तों में से थे तो बाबा उन पुर से बहुत प्रेम से बिलाते थे जले जाते थे उन्हें एक बार दिल की बीमारी हो गई डाक्ट्रों की राए से विचवन पर ही पड़े रहने लगे जैसे डाक्टरों ने कर दिया ने, बेड रेस्ट, कम्प्लीट बेड रेस्ट, कम्प्लीट बेड रेस्ट, बिल्कुल नहीं उठोगे, कहीं नहीं जाओगे, तो पढ़े रहे विस्तर पर, और पूर्जी बाबा जब उनके यहां पहुंचे तो उन्होंने इस सवस्था में द है, अरे जो तुम सोच रहे वो बात नहीं चलो, उठाओ, कोई बेड रेस्ट नहीं, और डरते डरते बाबा के साथ कीर्टर में चले गए, मराज आश्चरे जनकुरूप से, उनकी बीमारी, दूसरे दिन, अधिस जदा ठीक हो गई, और थोड़े दिनों में पूरे के पू ठीक हो गए, और फिर उनको रोग कभी भी नहीं हुआ, बाबा ने अपनी कृपा की शक्ती से उनको बिना दवाई की ठीक कर दिया, और इसी तरह से, एक घटनाए भक्तों, एक रामानुज बाबु थे, सन बायालिस में बाबा के शर्णा गत हुए थे, तो पूज बाबा क बली रड़की शादी होने जा रही थे, वे भी शादी में आये हुए थे, बिबा के दिन एका एक उनकी चाती में भयानक दर्द हुआ, वे बेहोश हो गए, और विस्तर पर जाकर की गिरे, सूचना मिलने पर बाबा आये, और उनकी चाती पर कुछ छणों के लिए चड़ क करके उतर गए, बोले उतर कुछ नहीं हुआ, और रामा नुज बाबु तुरंट उट बैठे और उनकी पीडा थमात हो गए, और पीडा से चटपटा रहे थे पहले, चाती में इतनी पीडा हो रहे थी, और बाबा उनकी चाती पर चड़ते वे उतर गए उस पार, दर्द खतम, ऐसे चमतकारिक घटनाएं होती थी बाबा के साथ, किसी रोगी पर इस तरह एक पाउं दे करके कुछ चड़ों के लिए चड़कर उतरने की आसां की घटनाएं उनके साथ होई थी, और सभी रोगी भले चंगी हो जाते थे, जहां बाबा ने चरण रखा, और किसी किस बचने की कोई आसा नहीं होती थी, डाक्टर लोग भी आसा छोड़ चुके होते थे, इस प्रकार से ठीक कर देते थे, आशिरवाद असा था, और बाबा को इसमें समय बिलकुल नहीं लगता था, एक रिपा का कारे करके भक्तों का दुख दूर कर दिया करते थे, इस प्रक से, भक्तों गया में एक कलेक्टर आया था, वो कलेक्टर अंग्रेश था, उसका नाम था हैजलिट, तो एक बार उसका पुत्र बहुत बीमार पड़ा, वो मरना सन्न हो गया, तो गनेश दत्त सर ने पूज्य बाबा से आग्रह किया, कि उस पर कृपा की जाए, पुज्य बाबा मान गए, और उनके साथ जाकर के हैजलिट के पुत्र को एक एंड लगाई, मतलब अपनी चरन की एक ठोकर मारी, और कुछी दिनों में वो बिलकुल स्वस्त हो गया, थोड़े दिनों में, हैजलिट उसी समय से पुज्य बाबा का भक्त हो गया, कलक्टर ज जब उसकी बदली यूपी में हुई, बिहार से यूपी में हुई, तो वो पुज्य बाबा के दर्शन के लिए वराबर कलक्टर हो जाता था, बाबा खद्दर पहिना करते थे, रोण जिनों आंदोलन का जोर था, तो खद्दर पहिनने वालों पर अंग्रेजों की बड़ी कुरूर दिश्टी रहती थी, खद्दर गांधी जी के आग्या से सब लोग पहिनते थे, कि हमें विदेशी कपड़ा नहीं पहिनना है, हमको खद्दर पहिनना है, खद्दार धारुन करना है, और बाबा भी खदी पहिनते थे, तो अंग्रेजों की बड़ी कुरूर दिश् कि कोई पूज़ बाबा पर नजर नहीं उठावे, तुम लोग यह मत समझे ना कि खादी पहिने हैं तो उनको सता होगे, आंदोलन के दिनों में जब गाउं के गाउं अंग्रेजों के दमन चक्र के शिकार हो रहे थे, तो स्रीवुड ने स्वेम तट पर होकर के बाबा के गाउं मेरी टावर की रक्षा किये, तो कि उनकी गाउं मेरी टावर की रक्षा किये, तो कि उनकी गाउं मेरी टावर की रक्षा कि उनकी गाउं मेरी टावर की रक्षा करता रहा, वो आता और बाबा को प्रणाम करके चला जाता, तो जब गाउं मेरी टावर की रक्षा में था, तो फिर सिपाई लोग कैसे आते बाबा को सताने के लिए, ने तो खादी पहिने वाले को बहुत सता आते थे अंग्रेज लोग, ऐसे बाबा की कृपा हो जाती थी, जिसके उपर उसकी बुद्धी सुधर जाती थी, और पटना हाई कोट के मुख्ष नैधिस शी लक्षम कांत जहा के आवाज पर, उजी बाबा की भेंट डाक्टर एडवीर सिना से हुई, बाबा ने उने देखते ही कहा, तुम खून के केस में फंसे हुए हो, बाबा को किसी ने बताया नहीं था, बाबा ने डाक्टर एडवीर सिना को देखते ही बोल दिया, तुम खून के केस म तो बाबा ने कहा तुमने तो कोई अपराद या आगात नहीं किया है, निश्चिंत रहो, हनुमान भी तुम्हें रिहा कर देंगे। और यदवीर बाबु जो थे, चिंता में परिशान थे, ये खून की केश में फंस गये हैं, लेकिन बाबा की बात सुन करके, चिंता उनकी बहुत कम हो गई, बाबा का अशिरवाद फलिभूत हुआ, और केश की सुनवाई होने पर, उनको बैजत रिहा कर दिया गया, यसे बा रखते थे, उनके उपर तो बहुत कृपा होती थी, खाकी बाबा की ख्याद सुन करके, भारती सुन्ता संग्राम के प्रमुक सेनानी, डाक्टर राजे निपसाद, उनकी दर्शन के लिए मेरिटार पहुंचे, बातचीत के क्रम में पूर्जे बाबा ने उनसे कहा, कि सन 1947 म भारत आजाद होगा, और 26 जन्वरी 1950 को वे भारत के राश्पत बनेंगे, पहले बता दिया बाबा ने, पूर्जी बाबा की भाविश्य बाणी बिलकुल सच सावित होई, जब सन 1947 में भारत के आजाद होने के बाद, 26 जन्वरी 1950 को राजेंड बाबु भारत के पृथम राश्पत बनाए गए, तो अपने शपत ग्रहन समारो में, श्री राजेंड बाबु ने पूर्ज बाबा को खास तोर से दिल्ली बुलाया था, बड़ी प्रार्थ में करके, और पूर्ज बाबा से आशिरवाद तिलक प शपत किया, उसके बाद राजेंड बाबु ने राश्पत पद की सपत ले, राश्पत पद की सपत लेने के पहले बाबा का आशिरवाद तिलक उनके लगवाया, उसके बाद फिर राश्पत की सपत ले, उसका चित्र दिल्ली के प्रमुक समाचार पत्र हिंदुस्तान आशिरवाद दे रहे हैं, क्योंकि राजिन प्रशाद डॉक्टर जो भृतम राश्टपती थे, वो खाकी बाबा के भाक्त थे, तो उन्होंने विंती किया था कि मैं शपत लूँ उसके पहले आप मेरा तिलग कर दीजेगा, तभी मैं सुरक्षित रहूँगा और अपना कारे कर पाऊंगा, भक्तों सन उन्नीस सन सट की बात है, उस समय बिहार के राजिपाल श्री अनंत शैनम आयंगार थे, और पूर्ज बाबा की ख्यात सुन करके वे दर्शनों के रिव्याकुल हुए, और बाबा का जो आश्रम बक्सर में है, वहां पधार है, तो उस समय तक महार कालेज में विज्ञान की पढ़ाई शुरू नहीं हो पाई थी, तो पूर्ज बाबा विज्ञान की पढ़ाई शुरू करने के लिए प्रयतन शिल थे, तो राजिपाल स्री आयंगार जी ने पूर्ज बाबा से कुछ लीला दिखाने की प्रार्थना की, बहुत विनम रहो क तो बाबा ने शर्ट रखे कि कालेज में विज्ञान के पढ़ाई शुरू करने का आदेश कर दो, तो आपकी इच्छा स्विकार की जा सकती है, तो राजपाल ने उनकी शर्ट स्विकार कर लिए, और कहा कि पटना लोटने पर आदेश जारी करा दोंगा, और उसके बाद पुद्जी बाबा ने उनका मुह और नाक बंद करने को कहा, राजपाल को, कि नाक और मुह बंद करो, तो आयंगार जी ने अपने हाथों से बाबा के मुह और नाक को बंद किया, पुद्जी बाबा समाधी पर बैट गए है, तभी कमरे में ओंकार की धोनी ग और वहां पर उपस्तित सभी लोगों को लगा कि ध्वनी बाबा की शरीर से आ रही है। लेकन उका मुह और नाक तो स्वेम राजी पाला एंगार जी बंद के हुए थे। जब नाक भी बंद है मुह भी बंद है तो आब आज कहां से आएगी। अब दूसरा कोई होता चुका है तो कहता कि हमारा दम घुट जाएगा छोड़ो। लेकिन बाबा तो महान पूरुष थे। अद्भुत थे। उनकी नाक मुसब बंद किया हुआ का अपने खुद ही करवाया था बंद। जो महराज ओमकार की जो धुन गुजने लगी जोर से तो लोग चकित हो गई कहां से आवा जा रही। बाबा की जैजेकार चप करने लगे। बाबा के जीवन में अनेक इस प्रकार से चमतकार की घटनाएं घटती थी वक्तों। और इन लीलाओं के द्वारा बाबा ने अपने अनेक भक्तों के आस्था विश्वास की रक्षा की और अनेक लोगों को भागोत परायन बनाया। बाबा सोचते थी कि ये ये लोग कुछ भी चमतकार नहीं देख पाएंगे तो ये नास्तिक हो जाएंगे और दूसरों को भी नास्तिक बनाएंगे। इसलिए कृपा कर देते थे। हर एक व्यक्त के साथ घटी घटनाओं को बता पाना संभव नहीं वक्तों। क्योंकि अनन्त लीलाएं हो ये ऐसे हैं। बाबा की ये लीलाएं उनकी उस शक्त की परिचायक हैं। जो उन्हें अपने इस्ट देव की आराधन से प्राप्त होई थी। अपने इस्ट देव की पर्मानुग्र से प्राप्त। इसलिश होती है। Administration देव ये शक्ति का उन्होंने कभी गलत प्रयोग सुझाख और गयते। कभी भी नहीं। जैसे कुछteen córगोटे लोग होते हैं। किंशी को सताने के लिए मारने के लिए उच्फान के लिए मारन के अपनूद, उच्फान प्रयोग मुछनुद, सिद्धी के द्वारा कभी भी किसी को कस्ट नहीं दिया, गलत प्रयोग नहीं किया, सदा सुक ही सुक दिया सबको और काते ते भाई ये तो अंतिमस्तर के रूप में प्रयोग करता हूँ समझ में आ जाए, उपदेश दारन कर लो, मंत्र जपो, भगवान का ध्यान करो, भगवान का नाम जप करो, लीला चिंतन करो, प्रभू की चरित्र श्रमण करो, इसमें कल्यान है जब तुम्हारी श्रद्धा डामा डोल रहती, तभी मैं ये चमतकार करता हूँ, कि जिससे तुम समल जाओ तो इस चमतकार वाले अस्तर से, लोगों की निष्ठा धर्म में बनाए रखते थे कि धर्म से इनकी निष्ठा हट न जाए, और कुतरकियों को मुहतोड जबाब दिया करते थे जो कुतरकी लोग थे, जिनकी श्रद्धा बहुत कमजोर होती थी उनको उत्तर देने के लिए भी कभी कभी ऐसी लीला मराज़ी किया करते थे बाबा इस प्रकार से भगवान की सेवा का कारे करते थे भगवान की तरफ जीव चले, अपना उधार करे, प्रभु की भाक्ती में लगे यही उद्धेश रहता था खाकी बाबा का और इसी उद्धेश को देख करके कभी कभी बहुत कुतर की जो होता था, जो भगवान को नहीं मानता था भगती नहीं करना चाहता था, उसको सही रास्ते पर लाने के लिए भी जमतकार कर दिया करते थे यह बहुत ही कृपा का उनका स्वरूप होता था और भी आगे आप श्रवन करेंगे आज महराद जी को परनाम करके यह बिराम दे रहा हूं श्रादे रहा दे दे, श्रादे रहा दे